नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जारी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में शासन के तरफ से double bench में 40-45 के खिलाफ अपील होगी या नहीं, यह एक बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है। दोस्तों, वर्तमान में जो स्थिति बनी हुई है और शासन की तरफ से अभी तक कोई रुख स्पष्ट नहीं किया गया है, तो इस कंडीशन में क्या कुछ हो सकता है भविष्य में, इस मुद्दे पर मैं बात करूंगा। तो यदि आप भी इस भर्ती में सम्मिलित हुए थे और इन सभी मुद्दों से प्रभावित हो रहे हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप Career Bit के इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी किसी नए अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, माननीय लखनऊ खंडपीठ में 29 मार्च 2019 को 40-45 के फेवर में डिसीजन दिया गया था। दोस्तों, आज दिनांक 8 अप्रैल 2019 है और 11 दिन बीत जाने के बाद भी शासन की तरफ से अभी तक कोई रुख स्पष्ट नहीं किया गया है कि वह double bench में जाएगी या फिर नहीं। दोस्तों, अब एक बार बात कर लेते हैं कि कौन से ऐसे तर्क हैं जो यह स्पष्ट करते हैं कि शासन double bench में नहीं जाना चाहेगी। दोस्तों, एक दो दिन पहले मैंने एक वीडियो के थ्रू आप सभी को अपडेट किया था कि शिक्षा मित्रों का एक ग्रुप माननीय अपर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रभात कुमार जी से मिला था और उनसे यह अपील की थी ज्ञापन सौंपते हुए कि माननीय लखनऊ खंडपीठ के ऑर्डर के अनुसार 40-45 के अकॉर्डिंग इस भर्ती को आगे बढ़ाया जाए। दोस्तों, अपर मुख्य सचिव ने उनको आश्वासन दिया था कि उनकी सभी मांगों को वह शासन तक जरूर पहुंचाएंगे। दोस्तों, 11 दिन बीत जाने के बाद भी अगर double bench में अपील करना होता शासन के द्वारा तो निश्चित ही कुछ ना कुछ डिसीजन जरूर ले लिया गया रहता, लेकिन इतनी शिथिलता जो दिखाई जा रही है double bench में जाने को लेकर के या फिर ना जाने को लेकर के या फिर अभी तक कोई रुख स्पष्ट ना होना, निश्चित तौर पर शासन इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी नहीं ले रही है double bench में जाने के लिए। और दोस्तों, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती जो है वह अब सिर्फ केवल एक सहायक अध्यापक की भर्ती ना होकर के एक चुनावी भर्ती भी हो चुकी है। दोस्तों, जैसा कि कुछ दिन पहले माननीय प्रियंका गांधी जी ने शिक्षा मित्रों के मुद्दों को उठाया था और 2-3 दिनों तक पूरे मीडिया में शिक्षा मित्रों का मुद्दा उत्तर प्रदेश में छाया हुआ था। दोस्तों, उसके बाद से माननीय श्री अखिलेश यादव जी ने, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, उन्होंने भी ट्विटर पर शिक्षा मित्रों के फेवर में बातें कही थी, जिसके बाद से ये पूरा मामला एक चुनावी रूप ले चुका है। दोस्तों, अब इस चुनाव के माहौल में Double bench में जाना शासन के लिए सीधा सीधा ये शो करेगा कि उत्तर प्रदेश की शासन शिक्षा मित्रों के अगेंस्ट है, क्योंकि जो ये डिसीजन आया है चालीस पैंतालीस कट ऑफ को लेकर के, यह पूरी तरीके से शिक्षा मित्रों के फेवर में है और अब double bench में जाना शासन कहीं ना कहीं यह संदेश देगी कि वह शिक्षा मित्रों के विरुद्ध है, जिससे निश्चित तौर पर इस चुनावी माहौल में बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इन्हीं सबको देखते हुए मुझे नहीं लगता कि शासन अब double bench जाने की सोच सकती है। दोस्तों, आप लोग का क्या कुछ कहना है इस मुद्दे पर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।